मधुबन के बाबा मधुबन के बाबा मुर्ली वाले आपका क्या कहना आपका क्या कहना ओम शांती आज चार फरवरी 2022 के साकार मधुर महावाक्य है आज की मधुर मुर्ली में बाबा मं बच्चों को बहुत सुन्दर दरपण देखने के बाद समझा रहे है बाबनी का मीठे बच्चे अपने दिल दरपण में देखो अंदर में कोई भूत तो नहीं भूतो को निकालने का प्रयतन करते रहो अपने दिल रुपी धरपण में देखो, अंदर में कोई भूत तो नहीं, भूतों को निकालने का प्रयतन करते रहो कोश्चने बाप और बच्चों के बीच संगम पर दुनिया से बिलकुल न्यारी रसम चलती है, वो कौन सी? बाप और बच्चों के बीच संगम पर दुनिया से बिलकुल न्यारी रसम चलती है, वो कौन सी? दुनिया में बच्चे बाप को नमस्ते करते हैं, या बाप बच्चों को नमस्ते करते हैं बाप खुद कहते मीठे बच्चे, मैं तुम्हारी सेवा में आके उपस्तित हुआ हूँ, तो तुम बच्चे मेरे से भी बड़े ठहरे, दूसरा मैं निराकार निरेंकारी हूँ, जरूर मैं पहले नमस्ते करूँगा, ये भी संगम की न्यारी रसम है, ये संगम युक की न न्यारी रसम है, जो बाबा बच्चो को नमस्ते करते हैं, ओम शांती, आने से पहले पहले बाप बच्चो से नमस्ते करें, या बच्चे बाप को नमस्ते करें, बाबा ने पूछा, तो बच्चो नहीं कहा बच्चे बाप को करें, नहीं पहले बाप को नमस्ते करनी पड़ संगम क्यों रसम रिवाज सबसे नियारी है बाबक खुद कहते मैं सभी का बाप तुम्हारी सेवा में आक्यूपस्तित हुआ हूँ तो जुरू बच्चे बड़े ठहरे दुनिया में बच्चे बाप को नमस्ते करते यहां बाप बच्चों को नमस्ते करते है गाया हुआ है निराकारी निरेंकारी तो वो भी दिखाना पड़े वो तो सन्यासियों के चरणों में जुकते हैं चरणों को चूमते हैं समस्ते कुछ भी नहीं बाप तो आते कल्प के बाद बच्चों से मिलने के लिए तुम बहुत सिकी लदे बच्चे हो इसने कहते हैं मीठे बच्चे तुम ठक गए हो द्रोपती के पाउं दबाए तो सर्वेंट हुआ न वंदे मात्रम किसने उचारा बाप ने बच्चे समस्ते हैं बाबा आया हुआ है सारी स्रिष्टी की बेहद की सेवा पर बाबा आया है सारी स्रिष्टी की बेहद की सेवा पर स्रिष्टी पर कितना किचड़ा है यह है नर्क तो बाप को आना पड़ता नर्क को स्वर्ग बनाने के लिए वो दिल से आते हैं जानते हैं मुझे बच्चों की सेवा में आना है, कल्प कल्प सेवा पर उपस्थित हुए हैं, यहां बैठे सब की सेवा हो जाती है, ऐसे नहीं कि सब के पास जाना होगा, सारी सिष्टी का कल्यान का रिदाता वो एक है न, उनकी भेट में मनुष्य कोई सेवा कर ना सके, उनकी बेहद क सेवा, शुब बाबा की सेवा बेहद की सेवा है, गीत चला जाग सजनिया जाग, कितना अच्छा गीत है, नव्यूग पर भी समझाना चाहिए, यूग भी भारतवासियों के लिए है, भारतवासियों से फिर वे सुनते हैं, सत्यु उत्रेता होकर गए, क्योंकि वो आते ही हैं द्वापर में, तो ओरों से सुनते हैं, भारत प्राचीन खंड था, उसमें देवता ही राज्ये करते थे, आदिसनातन देवी देवता धरम था, जो अभी नहीं है, गीता है देवी देवता धरम का माई बाप, बाकि सब बाद में आते हैं, तो ये हुआ प्राचीन सब धरमों के लिए, वास्तों में गीता ही मुख्य है, जो सब को माननी चाहिए, प्रंतु मानते कहां हैं, वो अपने धरम शास्तर को ही मानते हैं, ये तो जानते नहीं, भगवान ने गीता कब उचारी, गीता है बाप की उचारी हुई, उसमें बाप के बदले, बच्चे का न मुश्किलात कर दी, इसलिए सिद्ध नहीं होता कि शीवरात्री कब मनाएं, शिव जयंती के बाद होती है स्रेकृष्न जयंती, कभी भी स्रेकृष्न यग्या नहीं गाया जाता, रोद्र ज्यान यग्या ही गाया जाता, उनसे विनाश्ज्वला प्रज्वलित हुई, सो त सब धरम ना हूँ, बाकि सब आत्माई मुक्तिधाम में रहती हैं, भगवान से सब को मिलना होता है, सब बच्चों को बाबा सलाम करेंगे, सबी बच्चे बाप को सलाम करेंगे, बाप भी फिर आकर बच्चों को सलाम करते हैं, बच्चे फिर बाप को करते हैं, इस समय बाप स पाकार में आया हुआ है, यहां तो सब आत्माई बाप से मिलना सके, क्योंकि कोटों में कोई ही आएंगे, तो सब भगत कब और कहां मिलेंगे, जहां से भगवान से बिच्छुडे हैं, वहां ही जाकर मिलेंगे, भगवान का निवास्तान है यह परमधाम, बाबा केते सब से लिबरेट कर परमधाम लेके जाता हूं, यह काम उनका ही है, बाप को आना ही है, पतित स्रिस्टी को पावन बनाने के लिए, हैमली गौड फादर है, तो जरूर स्वर्ग क्रियेट करेंगे न, नर्क की स्थापना, रावन, स्वर्ग की स्थापना बाप करते हैं, इनका राइट नाम शिव बिंदू, आत्मा भी बिंदू है, ब्रिकुटी के बीच में इतनी ही रह सकेंगी, तो जैसी आत्मा, वैसा परमात्मा, वंडर है, जो इतनी छोटी सी आत्मा में, जो रास्ती जन्मों का अविनाशी पार्ट भरा हुआ है, जो कभी घिस्ता नहीं, फॉ गीता में तो है राजशियोग से राजाओं का राजा बनना, तो जो सुख को कागविष्टा समान समझते हैं, उनको राजाई कैसे मिले, ये तो परविर्ती मारक की बात है, ग्रस्त वेवार में रहते, तुम्हें कमल फूल समान, पवित्र रहना है, चैरिटी बिगेंस ब्रह्मातन में, सबसे पहले साकार ब्रह्मा को समझाता हूँ, शिव बाबा का ये चेतन्य होम है, पहले पहले ये सीखते हैं, फिर उनसे एडॉप्टेड चिल्डन नंबरवार सीख रहे हैं, ये बड़ी गूये बाते हैं, सद्गती दाता पतित पावन, खुद आकर ये स अपने जन्मों को नहीं जानते, इसमें एक की बात नहीं, सब ब्रह्मा मुख को अन्शावली बैचे हो, ब्रह्मा मुख द्वारा तुम ब्रामन रचे गए हो, तुम ब्रामनों को ही समझाते हैं, निराकार श्रुब बाबा, ब्रह्मा मुख से ब्रामनों को ही समझाते, य पुरा भारी यग्य है, कब से डेगियां बड़े बड़े पती ले चड़ते आए, भंडारा अब तक चलता ही रहता है, समाप्त कब होगा, जब सारी राजधानी स्थापन हो चाएगी, यग्य कब तक चलेगा, जब बाबा केते पूरी राजधानी स्थापन हो चाएगी, बा अनुश्यों को पावन बना कर ले जाते हैं, फिर अपने अपने धरम स्थापन करने समय, पार्ट बजाने आत्माई आना शुरू करती हैं, अनेक धरम अभी हैं, बाकी एक धरम नहीं है, तो गीता है सर्व शास्त्रों में शिरोमनी, क्योंकि उनसे सब की गती सदगती होती है भारतवासियों में भी ज्यान वो लेते, जो आत्माई पहले पहले परमात्मा से अलग हुई हैं, पहले पहले वो आना शुरू करेंगे, नंबर वार, फिर सब को आना है, सतुर जो तमों में सब को पास करना है, अब कल्प क्या यू पूरी हुई, सब आत्माई हाजिर हैं, बाप भी आ गए, हरी को अपना पार्ट वजाना है, नाटक में सब एक्टर स्टेज पर तो नहीं आ सकते, अपने टाइम पर आते हैं बाबा ने समझाया, नंबर वार कैसे आते हैं, वरणों का भी राज समझाया, चोटी तो ब्रामनों की हैं, प्रन्तो ब्रामनों को भी रचने वला कौन, शुद्र तो नहीं रचेंगे, चोटी के उपर फिर है ब्रामनों का बाप ब्रह्मा, ब्रह्मा का बाप फिर है शिव ब तो तुम हो शिव अन्शी, ब्रह्मा मुक्वन शावली, तुम ब्रामन सो देवता बनेंगे, वरणों का हिसाब समझाना है, बच्चों को राय भी दी जाती, सब एक जैसे होश्यार तो नहीं है, कोई नई क्या आगे विद्वान पंडित आकर दिबेट करेंगे, तो समझाने सकेंगे, तो कहना चाहिए कि मैं तो नहीं हूँ, आफ फलाने टाइम पर आना, हमारे से बड़ी बेहन आपको समझाएगी, मेरे से तो तीके हैं, क्लास में नंबरवार तो होते हैं, इसमें देविमान नहीं आना चाहिए, नहीं तो आप रूच चली जाती है, कहिंगे बीक कि हम शुबाबा से पूचेंगे, महरती घोडे सवार प्यादे तो है न, किनकी शेर पर सवारी भी है, शेर सबसे तीखा होता है, जंगल में अकेला रहता है, हाती हमेशा जूंड में रहता है, अकेला हो तो कोई मार भी दे, शक्तियों की भी शेर पर सवारी दिखाते, को सब धरम वाले तो नहीं मानेंगे, प्राचीन देवी देवता धरम किसने स्थापन किया, वो सिद्ध करके बताना है, उनको गौड गौड़ेस भी कहते, स्रीकृष्ण तो दिव्यात्मा है, इश्वर अलग है, लक्षमी नान को भगवान भगवती कहते, वैं पालना के नि भगवान के मुख के गाई हुई गीता है, शिरी शिरी रुद्र के गीता है, इसको कोई अपना मुख बना ना सके, गीता सिवाई शिव बाबा के और किसी के मुख से आ ना सके, गीता माता है, उनका रच्यता शिव बाबा है, वो बैठ ओरली समझाते हैं, शिव बाबा रखिक रूप से समझाते हैं, वो ज्ञान सागर है, तो रच्यता ही रचना की नौलिज देंगे, इसलिए रिशी मुनी भी कहते हैं, इश्वर की गतमत इश्वर जाने, अब इश्वर की मत सो है शिरीमत, जिससे सदगती मिल जाती, सो तो ठीक है, गती के साथ सदगती दोनों कहना पड़े, क्योंकि भारत में जब स्वर्ग होता है, तब ओर धर्म वाली गती में होते हैं, भारत वासी सदगती अर्था जीवन मुक्ती में हैं, ये सब रास बावर समझाते हैं, जो धारन करना है, भगती मारक वाली कहते हैं, वेद शास्तरादी सब से इश्वर का रा श्रिंगार कराना पड़े, स्वर्ग का मालिक बनाने के लिए, सब महराजा महरानी बनना चाहते हैं, प्रन्तु बाबा कहते हैं, पहले अपना मुक्त देखो, नारद की बात भी अभी की हैं, उनको लक्षमी को वरने की दिल हुई, तो उसको कहा, कि अपनी शकल तो देखो बाबा भी कहते हैं, दिल दरपण में देखो, काम का भूत तो नहीं आता, जाच करते हैं, और भूतों को निकालने का प्रतन करते हैं, पहले अपने जाच करो, चेक करो कोई भूत तो नहीं, फिर उसको निकालने का प्रतन करते हैं, युक्तियां तो बाबा सब बताते हैं, मन में संकल्प तो बहुत आएंगे करम में नहीं आना चाहिए बाबा अच्छे करम सिखाते हैं करम अ करम विकरम की गती का ज्यान भी गीता में है और तो कोई नहीं जानते है विकरम कराने वाली है माया नहीं सत्यू में होती नहीं अब शिरीमत पर चलने से औरों की मच्से स्वर्ग वासी बन ना सके, औरी भरष्ट बनते जाएंगे, तुम बच्चे जानते हो अब एक धरम की स्थापना हो रही है, तुम योग बल से गुप्त वेश में अपनी किंगडम स्थापन कर रहे हो, हाथ में हतियार आदि तो कुछ है नहीं, ज्यान के बान वाती रादी हैं, उन्होंने फिर स्थूल में दिखा दिया, ये सब एक गुप्त शक्ती, शक्तियों की देखो कितनी पूजा होती है, दस बीस बुजाओं वाली तो कोई है नहीं, सबकी दो बुजाएं होती है, मनुष्य सृष्टी में आर्दस बुजा वाले कोई होते नही सुक्षम वतन में विश्णू को चार भुजा दिखाते, वो भी अर्थ सहित है, बीज को जानने से सारे जाड का ग्यान आ जाता, अच्छा, ग्यान का खजाना बच्चों को मिलता रहता है, फिर मुख मीठा कराने के लिए बच्चों को टोली खिलाते हैं, शिव बाबा सब बच्चों के लिए है, जो प्रशाद है, मीठी टोली है, स्वीट है, ये बाबा केते हैं बच्चों के लिए है, शिव बाबा खुद नहीं खाते हैं ये बच्चों के लिए हैं, राज्य भी बच्चों के लिए हैं, लक्षमी नार्ण भी जरूर अपने बच्चों को द मात पिता बाप तदका याद प्यार और नमस्ते माताओं को वन्दे मात्रम, बच्चों को याद प्यार, सब को गुड मॉर्निंग, अब रात पूरी होती है, गुड मॉर्निंग आ रहा है, नया युग आ रहा है, ब्रह्मा कुमार कुमारियों के लिए, रोहानी बच्चों की, रोहानी बाप ददको, नमस्ते, गुड मॉर्न शुक्रिया बाबा शुक्रिया धार्णा के लिए सार पहले पॉइंट है दे अभिमान को छोड़ अपने से बड़ों को आगे रखना है कोई डिबेट करता है तो बड़ों की तरफ रेफर करना है आबरू नहीं गवानी है Second Point है Charity begins at home पहले परिवार का कल्यान करना है ग्रस्त ववार में रहते कमल फूल समान पवित्र बनना है पहले परिवार का कल्यान करना है ग्रस्त ववार में रहते कमल फूल समान पवित्र बनना है वर्दान देयंकार वा अभिमान के सुक्षम अंश का वित्याग करने वाले आ दे एंकार वा अभीमान के सुक्षम अंश का भी त्याग करने वाले आकारी सो निराकारी भव कईयों का मोटे रूप से दे के आकार में लगाव वा अभीमान नहीं है लेकिन दे के समन से अपने संसकार विशेश है बुद्धी विशेश है गुण विशेश है कलाएं विशेश है कोई शक्ति विशेश है उसका अभीमान अर्थात एहंकार नशा रोब ये सुक्षम दे अभीमान है अपनी विशेशताओं का, गुणों का, कलाओं का, उनका मन में सुक्षम में नशा होना, रोब होना, ये भी दिय अभिमान है, तो ये दिय अभिमान कभी भी आकारी फरिष्टा वा निराकारी बनने नहीं देगा, इसलिए इसके अन्ष मात्र का भी त्याग करो, तो सहजी आ आकारी से निराकारी बन जाएंगे, सहजी फरिष्टा से निराकारी रूप बन जाएंगे, स्लोगने समय पर सहयोगी बनो, तो पदम गुणारी टर्न मिल जाएगा, समय पर सहयोगी बनने से पदम गुणारी टर्न मिल जाएगा, ओं शान्ति!